हेलो दोस्तों, नमस्ते and welcome back to playmaker India. तो भाई आज हम ये वीडियो में हमारे जो सेकंड AFC Asian Cup के अपोनेंट हैं उनके बारे में बात करने वाले हैं। We all know how dangerous Uzbekistan is and how brutal they can be in terms of physicality, in terms of technical game play. और लास्ट दस साल की बात करें, one of the fastest growing footballing nations है भाई उज्बेकिस्तान। एंड उनके बहुत सारे प्लेयर्स जो हैं यूरोप में खेलते हैं। स्पेशली जब हम नई जनरेशन की बात करते हैं तो भाई बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स हैं जो रशियन लीग में खेलते हैं और भी बाकी के लीग्स हैं जहां पर वो जाके अपनी फिजिकलिटी, अपनी टेक्निकलिटी और अपनी स्पीड बढ़ा रहे हैं। तो it's a big task यार, आप बोल सकते हैं एक डाउंटिंग टास्क होगा for India to play against this यार। और ऊपर से even a draw will feel like a win यार, सच में। I am not I am not seriously dreaming of a win against them. ठीक है, अगर विन आता है तो भाई पार्टी होगी एंड श्योरली ट्वेंटी सेंचुरी का one of the best best result होगा। बट अगर हम लोग एक ड्रॉ भी निकालते हैं तो भाई मेरे हिसाब से आई बी वेरी सेटिस्फाइड यार, सही में बता रहा हूँ मैं, ठीक है। बट एनीवेज, ज़्यादा ख्वाब देखने के बिना हम लोग आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इनकी टीम के बारे में और ट्राई करते हैं कि भाई इनके जो प्लेयर्स हैं, कौन से प्लेयर्स हैं, उनका थोड़ा सा एनालिसिस करें। और अगर आपने ऑस्ट्रेलिया की टीम का एनालिसिस मिस किया होगा तो भाई आपको ये वीडियो यहाँ पे मिल जाएगा, आप जाके ज़रूर देखें कि ऑस्ट्रेलिया की टीम कैसी है, ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स कैसे हैं, ऑस्ट्रेलिया के कोच कैसे हैं, ठीक है। तो भाई अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलें। जो भी आपके दोस्त हैं जो indian football का भला चाहते हैं और indian football को फॉलो करना चाहते हैं, भाई ये चैनल बस indian football के लिए बना है, तो प्लीज़ प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करना ये चैनल को। और अभी बात करेंगे हम लोग उज़्बेकिस्तान की टीम की भाई कि उज़्बेकिस्तान टीम जो है कैसी है, क्या उनके स्क्वाड में प्लेयर्स को, कौन से प्लेयर्स को लिया गया है। अभी right now they have got a squad, आप बोल नहीं सकते कि ये फाइनल स्क्वाड है, क्योंकि क्योंकि मेरे हिसाब से और भी जो प्लेयर्स हैं वो ऐड होने वाले हैं धीरे धीरे करके। हो सकते हैं दो तीन प्लेयर्स ऐड हो जाए क्योंकि उनके पास फॉरवर्ड्स की कमी है और एक आध मिडफील्डर की भी कमी लग रही है। जैसे उनके कोच ने भी बताया कि भाई बहुत सारे प्लेयर्स जो हैं अभी भी यूरोपियन टीम्स के साथ में खेल रहे हैं क्योंकि उनका मैचेस अभी भी चल रहा है वहाँ पे। तो जो अभी फिलहाल उनके पास प्लेयर्स हैं वो उज़्बेकिस्तान के जो लीग से आते हैं वही प्लेयर्स को उन्होंने लेके आगे बढ़े हैं। और यहाँ पे उन्होंने कैंप भी स्टार्ट किया है, ग्यारह दिसंबर से उन्होंने कैंप ऑलरेडी स्टार्ट कर चुका है। और कल एक मैच उन्होंने किर्गिज रिपब्लिक के साथ में भी खेला, जहां पे किर्गिज रिपब्लिक को उन्होंने चार एक से रोंदा है भाई। तो उसी से आप समझा समझ सकते हो कि ये कितनी डेंजरस टीम है और कितना टफ होगा इंडिया को इनके जैसे टीम्स को हराना, राइट। तो बात करते हैं पहले हम लोग गोलकीपर से, ठीक है। अब्दुल वाहिद नेमतोव, यहाँ हो सकता है मैं प्लेयर्स के नाम थोड़े से गलत ले लूँ, बट थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना। आपके सामने यहाँ पे लिस्ट भी लगाई है मैंने कि ये ये प्लेयर्स हैं यहाँ पे। तो भाई अब्दुल वाहिद नेमतोव एक बढ़िया गोलकीपर हैं, यंग गोलकीपर है जो कि नसफ के लिए खेलते हैं। नसफ मोहन बगान के you know fans को याद होगा नसफ कौन सी टीम है, और सत्तर से ज़्यादा मैच ऑलरेडी खेल चुके हैं बाईस साल की उम्र में। बहुत ही बढ़िया है, इनके पास एक्सपीरियंस भी है और यंग भी है और बहुत ही ज़्यादा एथलेटिक बंदा है, ठीक है। उसके बाद आते हैं बोतार अली एजगेजियव। ये बोतार अली जो है आप बोल सकते हो कि ये एज ए बैकअप गोलकीपर बहुत ज़्यादा खेल चुके हैं, एफ सी कोकान 1912 टीम में खेलते हैं एंड ही इज़ डिसेंट यार, आप बोल सकते हो ज़्यादातर बैकअप ही रहते हैं। उसके बाद आते हैं उख्तर यूसुपोव जो कि खेलते हैं नो बहार के लिए, बहुत सारे पेनल्टी सेव किए भाई नो बहार के लिए, और आप बोल सकते हो ये बढ़िया गोलकीपर होगा। अगर समझो कि पेनल्टी पे जाती है, अगर उज़्बेकिस्तान जो है नॉकआउट में घुस जाती है, पेनल्टी का सिचुएशन आएगा तो ये बंदा आपको वहाँ पे ज़रूर दिखेगा। ऑलरेडी 17 मैचेस उज़्बेकिस्तान के लिए बंदा खेल चुका है। तो उसके बाद में जो लास्ट गोलकीपर है उनके वो है वालिजॉन, जो कि ए जी एम के टीम है, उज़्बेकिस्तान प्रीमियर लीग में खेलती है, ठीक है। अभी आते हैं डिफेंस के ऊपर यार। डिफेंस जो है one of the best triads of Uzbekistan, और जो डिफेंस है इनका बहुत तगड़ा डिफेंस है यार, 6 फुट के बंदे हैं और जो इनका डिफेंसिव एबिलिटी है या पोजिशनिंग है बहुत तगड़ी होती है। तो पहले बात करते हैं रुस्तम साहब की। रुस्तम किसको बोलते हैं इंडिया में आप सबको पता है यार। तो यहाँ पे रुस्तम साहब जो है एफ सी रूबिन कजान के लिए खेलते हैं, जो कि एक टॉप क्लास टीम है रशियन प्रीमियर लीग में। ये बहुत ही ज़्यादा फेमस डिफेंडर है यार, और अगर मैं कंपेयर करूं इनको तो हैरी सूतर के साथ में कंपेयर कर सकते हैं, क्योंकि इनकी पोजीशनिंग और लास्ट डिच टैकल्स जो है टॉप क्लास है भाई, और ऊपर से 100 से ज़्यादा लीग मैचेस खेल चुके हैं कोरियन लीग में, और उससे भी ज़्यादा वो खेल चुके हैं लोकल लीग में अपने जो उज़्बेकिस्तान प्रीमियर लीग है, और you know अभी फिलहाल खेल रहे हैं रूबिन कजान जैसे टॉप क्लास टीम में। तो आप उसी से अंदाज़ा लगा सकते हो भाई कितने डेंजरस प्लेयर है रुस्तम साहब यहाँ पे। उसके बाद आते हैं फारूक सफियो, जो कि एक लेफ्ट बैक है, राइट now पख्ताहोर के लिए खेलते हैं, प्रैग्मेटिक लेफ्ट बैक आप इसको बोल सकते हो। किसी से आप इनका नाम जोड़ना चाहते हो तो आप सुभाषिस you know boss का जो गेम प्ले है उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दे सकते हो, ये बंदा सेम टाइप का, टाइप का गेम प्ले खेलता है। उसके बाद आते हैं खोजा अकबर, जो कि एक राइट बैक है, ये भी पख्तौर एफ सी के लिए खेलते हैं, डिसेंट राइट बैक आप बोल सकते हो। 30 से ज़्यादा matches already Uzbekistan national team के लिए खेल चुके हैं। और उसके बाद आते हैं उमर साहब, जो कि एक सेंटर बैक है and he plays for Nasaf also. इनकी you know height अगर देखोगे तो भाई 6.1 फीट है भाई साहब, फिजिकलिटी भी बढ़िया है, पोजिशनिंग भी बढ़िया है, और इनके लंबे लंबे पैर से बढ़िया टैकल्स भी ये मारते हैं। उसके बाद आते हैं अब्दुल राउफ, जो कि एक लेफ्ट बैक है, he can play as a midfielder also. Right now Olympic Tashkent के लिए वो बंदा खेल रहा है। उसके बाद आते हैं गोलिब, जो कि एक हाईली रेटेड डिफेंडर है, जिसका प्रोफाइल अगर आप मैच करने के लिए बैठ जाओगे तो भाई झिंगन से बहुत ज़्यादा मैच कर सकता है। और ये बंदा जो है एक हाइब्रिड वर्जन ऑफ झिंगन है बोल सकते हो आप, क्योंकि इनका एरियल डुअल्स में बहुत बढ़िया होता है, ग्राउंड डुअल्स में भी बात करें तो भाई बहुत बढ़िया बैलेंस होता है। तो आप बोल सकते हो कि ये बंदा जो है थोड़ा सा झिंगन जैसा है, बट झिंगन से बहुत ज़्यादा बेहतर है in terms of you know tackle and you know technicality of doing duels, you know aerial की बात कर लिया, ग्राउंड की बात कर लिया। उसके बाद आते हैं शेरजॉद। शेरजॉद जो है वो भी एक हाई रेटेड डिफेंडर है, 6.3 की उनकी हाइट है, टॉप क्लास एरियल एबिलिटी है बंदे के पास में, अच्छी फिजिक है। He also plays for Nasaf. यार नसफ के बंदे जो हैं तो जो भी देखो डिफेंस के बहुत तगड़े हैं, ठीक है। उसके बाद आते हैं अब्दू खोदिर, एक ऐसा नाम है जो कि लिस्ट में लास्ट मोमेंट में ऐड किया जा सकता है। ही जस्ट 19 ईयर और एम्बापे के साथ में खेला हुआ बंदा है, मतलब एम्बापे एम्बापे के अगेंस्ट खेला हुआ बंदा है। He plays for RC Lens and he is very highly rated यार। One of the youngest you know CBs of Uzbekistan आप बोल सकते हो। और उज्बेकिस्तान या जब भी बात करते हैं ये बंदा जो है one of the best talents बोल सकते हो उज्बेकिस्तान का। तो उसके बाद आते हैं ज़फ़र मुराद एंड खमरालियेव, जो कि एक फुल बैक है जो सीबी भी खेल सकते हैं। अभी बात करेंगे हम लोग मिडफील्ड की। नाउ मिडफील्ड हम सबको पता है क्रिएटिविटी उज्बेकिस्तान के पास बहुत तगड़ी है। लास्ट मैच में थोड़ा सा ध्यान दोगे तो क्रिएटिविटी जो है उज्बेकिस्तान की टॉप क्लास है। उज्बेकिस्तान उज्बेकिस्तान सॉरी मेरा समटाइम्स यूज़बेकिस्तान भी हो जाता है, कभी कभार उज्बेकिस्तान भी हो जाता है, थोड़ा सा माफ करना मुझे वहां पे। पहले आते हैं ओदिल जान हमरोकेबेव, जो कि एक बढ़िया मिडफील्डर है, पख्ताकोर के लिए खेलते हैं, डिसेंट प्लेयर है, he can play as a centre midfield also, he can play as a CDM. उसके बाद आते हैं जमशिद इस्कानद्रेरोव, जो कि एक बढ़िया प्लेयर है, नवबहार के लिए खेलते हैं, he can play as a centre midfield, he can play as a attacking midfielder also, sometimes he plays on the left midfield also. तो उसके बाद आते हैं अजीज बेग, जो कि एक विंगर है, बहुत ही बढ़िया विंगर है, बोथ फ्लैंक्स पे ऑपरेट कर सकते हैं, इनके पास बहुत बढ़िया पेस भी है भाई साहब। तो उसके बाद आते हैं शोक बॉस उमरव, जो कि एक कजाक प्रीमियर लीग की टीम के लिए खेलते हैं और उन्होंने बेट बोरिसोव जैसे टीम के लिए भी खेल चुका है, जो कि you know already Europa League में खेल चुकी है, ऑलरेडी चैंपियंस लीग में खेल चुकी है, और ये मिडफील्डर जो है सीएम एंड सीडीएम खेल सकता है। उसके बाद आते हैं अबोशेक, जो कि एक विंगर है, right now he plays for CSKA Moscow, जो कि एक टॉप क्लास टीम है रशिया में। He can play as attacking midfielder also, he is very proactive और ये क्रिएटिविटी इसकी बंदे की बहुत टॉप नॉच है। तो भाई इंडिया को इस बंदे से बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है, स्पेशली झिंगन हो, भेके हो, जो भी हो डिफेंस में बंदा, इसका इसका जो प्लेइंग ट्राइट है बहुत ज़्यादा मुश्किल कर सकता है हमारे डिफेंडर्स को, ठीक है भाई। उसमें उसके बाद आते हैं जमशिद, जो कि सोगदियाना जिशाक के लिए खेलते हैं ना। ये प्लेयर जो है ना वर्सिटाइल है, बहुत ही ज़्यादा वर्सिटाइल है, स्पेशली जब हम लोग डिफेंस की बात करते हैं, क्योंकि ये ऐसे पोजिशंस में ऑपरेट कर सकता है कि in middle of the match अगर कुछ हो जाता है भाई सेंटर बैक पे भी जाके खेलेगा आपके लिए, राइट बैक पे भी जाके खेलेगा और सेंट्रल मिडफील्ड भी खेल सकता है, ठीक है। अगर आप इनका कंपैरिजन करें तो आप बोल सकते हैं एक हाइब्रिड है of Glenn Martin and Deepak Tangri, बहुत ही ज़्यादा हाइब्रिड है to be honest. He plays better than them of course, but मैं बोल रहा हूँ कि उन वो जैसे कभी कभार राइट बैक पे भी खेल लेंगे, सीडीएम पे भी खेलेंगे, सीबी पे भी खेलेंगे, बट ये बंदा बेहतर खेलता है उनसे, ठीक है। उसके बाद आते हैं दियार, जो कि एक लेफ्ट बैक है और विंग बैक भी खेल सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा वर्सिटाइल है और बहुत ही ज़्यादा पेसी भी है। उसके बाद आते हैं ऑस्टन रुस्तम, और एक रुस्तम आ गया यहाँ पे, he plays as attacking midfielder for Navbahor, और ये बंदा जो है इसका जो अटैकिंग ट्रायड्स है, क्रिएटिविटी टॉप नॉच क्रिएटिविटी यार, ऑलरेडी नाइन गोल्स ये सीजन मार चुका है बंदा, तो इसके ऊपर थोड़ी सी नजर रखना। क्रिएटिविटी इतना लाता है कि भाई आई थिंक सेवनटीन गोल्स का you know क्या बोलते हैं उसको, इंक्लूजन रहा है, मतलब नाइन गोल्स उन्होंने मारे हैं, आठ असिस्ट उन्होंने दिए हैं, तो भाई ये बहुत ही ज़्यादा पियोटल रहेगा उज़्बेक के रन में ऑफ एशियन कप, तो भाई इस पर भी थोड़ी सी नज़र रखें। उसके बाद आते हैं खोजीमत एरकेनव, जो कि टॉर्पीडो मॉस्को से लोन पे फिलहाल अभी तश्केंत में खेल रहे हैं। He can play on the flanks and he is a mid you know he is a midfielder also. तो अगर फॉरवर्ड की बात करें, एक ही फॉरवर्ड है राइट now जिनका नाम है Bobur, and he plays as a forward for ओर्दाबासी जो एक टीम है उज़्बेकिस्तान प्रीमियर लीग में, और जो उनके एक बहुत ही हाईली रेटेड एल्दोर शोमुरोदोव है जो कि पहले रोमा में खेलते थे एंड राइट now, इसलिए वो नहीं खेल पाएंगे आगे आने वाले वक्त में।
वो इंजर्ड हो चुके।
बट डिपेंड करेगा यार कि लास्ट मोमेंट पे एडिशन हो सकता है, नहीं एडिशन हो सकता है, वो तो वक्त ही बताएगा, क्योंकि उनकी इंजरी जो है थोड़ी सी डेंजरस लग रही है। तो let's see what happens. But ये आपके सामने टीम है भाई उज़्बेकिस्तान की, बहुत ही डेंजरस टीम है। इनसे बहुत ही ज़्यादा हमको सतर्क रहना पड़ेगा क्योंकि इनका जो फ्लैंक प्ले, इनका जो मिडफील्ड का प्ले होता है, इनका जो डिफेंस का गेम होता है, बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही तगड़ा है। And surely we have to catch up to them यार। अगर हमको ये मैच में ड्रॉ भी निकालना है तो इनसे टू एक्स बेटर खेलना पड़ेगा, which we can play if सच में यार हमने देखा है बहुत बार, आ, हमने इराक के साथ में भी बढ़िया गेम खेला था, अगर वैसा ही गेम इनके साथ में खेलते हैं, थोड़ा सा बेटर you know focus रखते हैं इन डिफेंस, तो हो सकता है एक आध ड्रॉ निकाल सकते हैं। बट अगर हम लोग जीत की बात कर रहे हैं तो ये आउट ऑफ द बॉक्स होगा, बहुत you know मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत मशक्कत करनी पड़ेगी, बट वक्त बताएगा कि भाई इंडिया जो है ये गेम को कितना सीरियस ले रहा है और ये गेम में कितना बढ़िया तरीके से खेलता है। तो what do you think about this Uzbekistan team, जरूर मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बता देना। अगर आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया तो जरूर you know अपना लाइक छोड़ना मत भूलना, ऑल्सो अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना मत भूलना। ऐसे वीडियोस आते रहेंगे, मेरे चैनल को ऐसे ही फॉलो करते रहना। अंटिल नेक्स्ट टाइम, जय हिंद और जय भारत।